हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बिना लहसुन प्याज की मटर पनीर की सब्ज़ी। बहुत ही इजी तरीक़ा से मैंने ये मटर पनीर की सब्ज़ी बनाई है। स्वाद में एकदम आपको रेस्टोरेंट की तरह लगेगी। तो चलिए बनाते हैं मटर पनीर की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। इसके लिए मैंने लिया है चार हरी मिर्च, दो बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची, मूंगफली को मैंने रोस्ट कर लिया है और दो टमाटर। इन सभी मसालों को हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल के अच्छे से पीस लेंगे और इसकी फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाने के बाद हम इसे एक साइड रख देंगे। अब हम पनीर काट लेते हैं। पनीर को हम छोटा छोटा ही स्लाइस में काटेंगे। ये देखिए, इसमें हम लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और इसे हम फ्राई कर लेंगे। पनीर में हल्दी और लाल मिर्च पाउडर डालने से इसका कलर बहुत ही खूबसूरत लगता है, बहुत ही निखर कर आता है और सब्ज़ी देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। पनीर को हमने फ्राई कर लिया है। अब हम इसे निकाल के एक साइड रख देंगे और उसी तेल में हम कुछ खड़ा मसाला डालेंगे कि दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग, जीरा और अदरक क्रश करके। मसाला हल्का पकने के बाद हम इसमें डालेंगे पेस्ट जो कि मैंने पहले ही बना के रखा था। गैस को हम मीडियम ही रखेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसी जार में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डाल के हम इसे भी कढ़ाई में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। उसके बाद हम मसाले को डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी, एक चौथाई लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच पूरा भर के धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच हम जीरा पाउडर डालेंगे और एक चौथाई हम डालेंगे काली मिर्च पाउडर। सभी मसाले को हम तेल निकलने तक अच्छे से पका लेंगे और मसाले जब पक जाए उसके बाद हम चार चम्मच मलाई डाल देंगे। मलाई डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, लग रही है ना एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल ग्रेवी, बहुत ही अच्छी बनी है। अब हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी डालने से बहुत ही अच्छा स्वाद आता है और मसाला पकने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कप मटर, जिसे हमने दो से तीन मिनट गर्म पानी में डाल के इसे उबाल लिया था। मटर डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और दो से तीन मिनट इसे हम पका लेंगे। गैस को हम स्लो ही रखेंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छा पक चुका है मसाला और मटर। अब हम इसमें पनीर डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। इसमें करीब हम एक कप पानी डालेंगे और इसे दो से तीन मिनट और पकाएँगे। ये देखिए, मटर पनीर की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है और वो भी बिना लहसुन प्याज की बहुत ही टेस्टी बना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप सभी के प्यार और सपोर्ट की बहुत ही ज़रूरत है। Thank you.